पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
बिहार में सरकार बने काफ़ी दिन हो गए हैं और विधानमंडल की कार्रवाई भी शुरू हो गई है। सरकार ने बहुमत साबित किया, उसके बाद भी सब कुछ होने के साथ साथ आपने देखा होगा कि अब तक सरकार ने अपना मंत्रिमंडल विस्तार नहीं किया है। नीतीश मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर के बहुत सारी बातें कही जा रही थी। इस बीच आपको बता दें कि जब नीतीश कुमार महागठबंधन में थे तब कई तरह की बातें की जा रही थी और कहा यह जा रहा था कि नीतीश कुमार पहले से ही सिग्नल दे चुके हैं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने अपने कई कार्यक्रम कैंसिल कर दिए हैं। इन सभी बातों को लेकर के जहां एक तरफ यह चर्चा चल रही थी कि आखिर बिहार में होगा क्या, वहीं आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दोबारा सरकार बनने के बाद बिहार आने का अपना कार्यक्रम फाइनल कर दिया है। एनडीए की सरकार बनने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पहला बिहार दौरा होने जा रहा है और उनके साथ अमित शाह और राजनाथ सिंह भी आएंगे। नीतीश कुमार इस मंच पर होंगे या नहीं होंगे, इस बात को लेकर के अभी फैसला नहीं हुआ है, लेकिन नरेंद्र मोदी के बिहार आने के साथ साथ कई तरह की अटकलें भी शुरू हो गई है। आपको बता दें कि गृह मंत्री अमित शाह पटना आने वाले हैं, पाँच मार्च को पटना आ रहे हैं। इस बीच आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र अभी तिथियों की घोषणा नहीं हुई है, उससे पहले बिहार भाजपा ने अपनी तैयारी और तेज कर दी है। जैसा कि आपको पता है कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी और राष्ट्रीय परिषद की बैठक के बाद भारतीय जनता पार्टी में बहुत सारी बातें अलग तरह की चेंजेस नज़र आ रही है। अगर सूत्रों की माने तो नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह मार्च के प्रथम सप्ताह में बिहार दौरा करेंगे, जबकि इसी महीने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का भी दौरा का कार्यक्रम बना हुआ है। जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन मार्च को बिहार आ सकते हैं। प्रधानमंत्री चंपारण में जनसभा को संबोधित करेंगे। इस दौरान वे केंद्र सरकार की कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास भी करेंगे। आप समझ सकते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनाव के तारीखों की घोषणा से पहले कई ऐसी बातें करने वाले हैं जिससे बिहार में भी काफ़ी कुछ परिवर्तन होगा। लगातार ये कहा जा रहा था कि बिहार में विशेष राज्य के दर्जा और विशेष पैकेज को लेकर के काफ़ी कुछ चर्चाएं चल रही हैं। आपको बता दें कि एक तरफ जहां प्रधानमंत्री का कार्यक्रम तय हो गया है, वहीं गृह मंत्री अमित शाह भी पटना आने वाले हैं। पाँच मार्च को पटना में वो रहेंगे। इस दौरान वे पटना में भाजपा कार्यकर्ताओं को संबोधित भी करेंगे। इस बीच आपको हमने बताया भी था कि क्या कुछ चल रहा है। हालांकि इन दोनों के अलावे रा, राजनाथ सिंह का भी बिहार आने का कार्यक्रम तय हो गया। रक्षा मंत्री का बिहार दौरा अट्ठाईस फरवरी को हो सकता है, इस बात को लेकर के भी चर्चाएं चल रही हैं। इस दौरान वे सीतामढ़ी, छपरा, मधुबनी और दरभंगा में से किसी दो स्थानों पर जनसभा को संबोधित कर सकते हैं, इसकी भी बातें चर्चा तेज हो गई हैं। आपको बता दें कि इसके अलावे उत्तर प्रदेश और अन्य राज्यों से भी कई सीएम और डिप्टी सीएम को बिहार लाने की तैयारी शुरू हो गई है। इस बीच आपको बता दें कि जो मंत्रिमंडल का विस्तार को लेकर के चर्चाएं चल रही थी वो अभी तक फाइनल नहीं हो पाई हैं। मंत्रिमंडल विस्तार पर जब भी चर्चा होती है तो आपने देखा होगा कि नीतीश कुमार कहते हैं कि हाँ हो जाएगा, समय पर हो जाएगा। और दूसरी तरफ जब भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से पूछी जाती है तो कई तो चुप हो जाते हैं, लेकिन सम्राट चौधरी ने कहा कि नीतीश कुमार का सिग्नल मिलते ही मंत्रिमंडल विस्तार हो जाएगा। ये सारी बातें कहीं ना कहीं इशारा कर रही हैं कि सब कुछ ठीक ठाक नहीं हुआ है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आने के कार्यक्रम को लेकर के भारतीय जनता पार्टी काफ़ी आसान्वित है और ऐसा लग रहा है कि आने के बाद बहुत सारी चीज़ें सुधर जाएंगी और सुलझ जाएंगी। हालांकि एक चर्चा बहुत ज़ोरों शोरों से शुरू हो गई है एक बार फिर से कि क्या नीतीश कुमार विधानसभा भंग करा करके 2024 में ही 25 का चुनाव कराना चाहते हैं। हालांकि इसके पीछे बहुत सारी कड़ियां हैं। एक तरफ जहां नीतीश कुमार हमेशा से अविश्वसनीय रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी हर हाल में अभी चाहती है कि 2024 का चुनाव हो जाए, उसके बाद से जो फैसले होने हैं वो होंगे। क्योंकि अभी भी आप समझ सकते हैं कि नीतीश कुमार के पास एक ऑप्शन जीवित है कि वो अगर पाला बदल देते हैं तो भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से विपक्ष में आने के लिए बाध्य हो जाएगी। इन सारी परिस्थितियों को देखते हुए कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के इस कार्यक्रम को लेकर के काफ़ी सरगर्मी बढ़ी हुई है और ये भी अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी के आने से पहले बिहार में सब कुछ ठीक हो जाएगा, हालात सुधर जाएंगे। राजनाथ सिंह का कार्यक्रम और खास करके अमित शाह के आने के कार्यक्रम को लेकर के भी उत्साह काफ़ी बढ़ा हुआ है। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कई कार्यक्रम रद्द हुए हैं। इस बार के कार्यक्रम के तय होने के बाद लोगों में काफ़ी खुशी है और काफ़ी संभावनाएं भी बढ़ गई हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।